बजट आ गया है मोदी सरकार का। तीसरी बार जब मोदी सरकार चुनकर आई तो उसके बाद उनका पहला बजट था, तो बहुत सारी चर्चाएं होनी चाहिए थी, क्या सस्ता हुआ, क्या महंगा हुआ, भाई क्या रिबेट मिली, क्या नहीं मिली। लेकिन इन सब के इतर जो है सबसे ज्यादा चर्चा क्या हो रही है, चुराया हुआ बजट है, कट कॉपी पेस्ट बजट है, नकलची बजट है, कुर्सी बचाने वाला बजट है। तो ये भी बड़ा दिलचस्प है कि इस बार बजट में इन शब्दों पर ज्यादा चर्चा हो रही है बनस्पत इसके कि भैया कार महंगी हो गई, सस्ती हो गई, ये सब नहीं डिस्कस हो रहा है। तो इसी पर कॉफी पर कुरुक्षेत्र में यही बात करेंगे कि भाई क्या राहुल गांधी एंड टीम ने, विपक्ष ने क्या इस तरह के बैकफुट पर भेजा था और जो नतीजे आए थे कि मिली जुली सरकार वाला एनडीए का बजट हर्षवर्धन जी भेजना पड़ा है, तो क्या उसकी रिफ्लेक्शन मिलती है? शांतनु जी भी हैं और हमारे साथ रोहन भी हैं, सभी लोगों से बातचीत करेंगे। लेकिन क्या लग रहा है कि भाई थोड़ा बैकफुट वाला बजट था?
आ, इसको मैं थोड़ा दूसरी तरह से देखता हूँ।
हम्म।
मुझे लगता है कि 2024 का लोकसभा चुनाव जब शुरू हुआ था तो राहुल गांधी ने सारी जो नैरेटिव वाली पिच थी वो पकड़ ली थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बीजेपी, उनकी टीम वो रिएक्ट करती हुई दिख रही थी। ये निश्चित तौर पर तीसरी बार की मोदी सरकार है, उसका पहला बजट है और एनडीए की सरकार है, 240 है उनके। लेकिन इस बजट ने एक कमाल का काम किया है। कांग्रेस रिएक्ट कर रही है, वो करी कर रही, हम यही सोच रहे थे भाई तुमने कैसे कर दिया, ये तो ये तो मेरी दिमाग का आइडिया था, हम कह रहे थे, वो कह रहे हैं कि हाँ नहीं, मैं क्या कह रहा हूं, कट कॉपी पेस्ट नहीं, मैं क्या कह रहा हूं कि नैरेटिव में पहली बार रिएक्ट कर रहे हैं।
तो मतलब आप कह रहे हैं कट कॉपी पेस्ट तो है हाँ, ओके।
ये देखने का तरीका थोड़ा ये अलग मैं कह रहा हूं। अभी तक कांग्रेस रिएक्ट नहीं करती थी, अभी तक वो सीधे हमला करती थी, तुम ये गलत कर रहे हो, तुम ये गलत कर रहे हो, तुम ये गलत कर रहे हो, और बीजेपी उसको सफाई देती थी, स्पष्टीकरण देती थी कि नहीं नहीं भाई हम ये कर रहे हैं, अरे ये गड़बड़ नहीं है, ये अच्छा है। आज क्या है कि कांग्रेस कह रही है कि जो तुमने किया है वो हमारा कॉपी पेस्ट कर लिया है। और तीन लाइनें जो राहुल गांधी की हैं उसको सबको पढ़ना चाहिए। तीनों लाइन एक दूसरे की कॉन्ट्राडिक्टरी है, विरोधाभासी पंक्तियां हैं। एक कह रही है कि ये बजट हमारा है, एक कह रही है कि अंबानी अडानी का है, एक कह रही है कि कॉपी पेस्ट किया और पुराना बजट किया। इसका मतलब पुराने भी बजट सब मोदी सरकार के ठीक होते थे। इसका मतलब कि कॉपी पेस्ट कर लिया मतलब जो तुम सोच रहे थे उसको कर दिया।
नहीं नहीं, वो तो अपने उनके उनके जो संकल्प पत्र उससे उससे कॉपी पेस्ट है, मतलब वो पुराने बजट से नहीं।
नहीं नहीं ना ना, दोनों लिखा हुआ है। मैं राहुल
हाँ हाँ
दोनों लिखा है उन्होंने।
गांधी के लिखे की बात कर रहा हूं, copy paste and previous budget,
हाँ
And previous budget.
वो लिखा हुआ है उसमें। मैं जो बोल रहा हूं राहुल गांधी ने जो लिखा है।
जी जी
अब वो कह रहे हैं कुर्सी बचाओ, तो तीसरा आ गया, यानी इसका मतलब क्या कि नरेंद्र मोदी की कुर्सी एकदम इंटैक्ट हो गई। तो मुझे लगता है राजनीतिक संतुलन साधते हुए नरेंद्र मोदी अपनी जगह पर खड़े हैं और लंबे समय के बाद विपक्ष अब रिएक्ट कर रहा है, ये इसको ध्यान से सुनिए, मैं कह रहा हूं ये कांग्रेस अपनी उसमें फंस गई नैरेटिव में। उनकी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस चिदम्बरम ने क्या कहा, हमने कहा था एंजल टैक्स हटाओ, हटा हटा दिया, अब पता चला
बाद में पता चला लगाया भी तुम्ही ने था भाई।
लगाया उन्होंने था।
लगाया ही उन्होंने था।
हाँ
लेकिन इसका मतलब ये हुआ ना कि उनको हर चीज है ना कि हमने किया, हम चाह रहे थे, हम चाह रहे थे। इसका मतलब सरकार ने जो किया उसके नैरेटिव में कांग्रेस फंस गई।
ठीक है, लेकिन रोहन क्या आपको लगता है कि भाई आ, हम इसका डीप इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, लेकिन जो एक नैरेटिव है जिसमें अभी तक वो सक्सेसफुल रहे थे कि भाई कुर्सी बचाओ बजट है, दिख भी रहा है। आप देखिए कि बिहार को इतनी बम्पर ऑफर है पूरी की पूरी, आंध्र प्रदेश को इतनी है, जबकि साठ हजार करोड़ पहले लेके जा चुके हैं। तो दिख तो रहा है कि भाई सबको खुश करने की कोशिश की गई है जिनका साथ जरूरी है।
नहीं देखिए नहीं देखिए पिनाज, एक एक ये होता है कि कुर्सी बचाओ और दूसरा होता है कोलिशन पार्टनर्स की रिस्पेक्ट करना। आफ्टर ऑल एक कोलिशन गवर्नमेंट है, तो मैं तो ये कंग्रेचुलेट भी करूंगा प्राइम मिनिस्टर को कि उनको एक डिसडेनफुली तरीके से नहीं देख रहे हैं। चाहे चंद्रबाबू नायडू हों, आफ्टर ऑल मुख्यमंत्री हैं आंध्र प्रदेश के, दूसरी तरफ बिहार से मुख्यमंत्री हैं, अगले साल चुनाव भी है। तो बिहार में आपने ब्रिजेस गिरे, कितने आपने बारह ब्रिजेस, बारह से अठारह ब्रिजेस अभी गिरे हैं। तो अगर सैंतालीस हज़ार चार सौ करोड़ का एक एलोकेशन हुआ है तो मुझे तो लगता है कि विकास की तरफ से आपको देखना चाहिए। और जिस तरीके से एक जनवरी में कोलिशन दोबारा बनी नीतीश कुमार की और भाजपा की, तो अगर भाजपा ने ऐलान किया है सैंतालीस हज़ार चार सौ करोड़ देने का और उधर पंद्रह हज़ार करोड़ दोबारा से देने का, टोटल फिर से साठ हज़ार करोड़ का बिहार और आंध्र का, तो वो एक रिस्पेक्ट की तरफ से देखना चाहिए। प्रेशर में दिया या ये दिया वो तो वो तो अपोजिशन कहेगी कहेगी, लेकिन जहाँ तक मिडिल क्लास का सवाल है, मैं सोचता हूँ कि थोड़ा सा और रिलैक्सेशन देनी चाहिए थी। सब लोगों को उम्मीद थी कि पंद्रह लाख और बीस लाख के ऊपर एक बीस परसेंट का रिलैक्सेशन होना चाहिए। वो एक कंप्लेन्स और क्रिटिसिज्म मिडिल क्लास ही रहेगी रहेगी। लेकिन ये कहना कि कुर्सी बचाओ तो कुर्सी बचाओ कि कोलिशन पार्टनर है उनको तो आप इज्जत देंगे ही देंगे। अगर कोलिशन पार्टनर को आप इज्जत नहीं देंगे, उनकी डिमांड नहीं रखेंगे, जो आंध्र प्रदेश को पहले नहीं मिल रहा था जब से कैपिटल बनी बनी जब बाइफर्केशन हो चुकी थी,
नहीं, दस साल में भी दे सकते थे, ऐसी बात नहीं थी अगर कुर्सी की बात नहीं थी तो।
नहीं तो नहीं तो फिर दूसरी सरकारें लेना नहीं चाहती थी।
अच्छा लीजिए, मना कर देते हैं कि पैसे नहीं चाहिए।
दो, दो, दूस, दूसरी सरकारें आ नहीं रही थी वहां पे, वो डिमांड्स नहीं रखती थी।
उसमें सचमुच ही एक
नहीं मैं
हाँ।
पहलू है जो रोहन कह रहे हैं ना, इसको ठीक से, बिहार में जो कुछ है ठीक है, बिहार में पहले भी सरकार दे रही थी, वहां रेल कोच कारखाना खुला, बहुत, आप इसको जरा समझिए, नरेंद्र मोदी जो चाह रहे थे वो हो गया।
अच्छा हो गया।
हम क्या कह रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि रोजगार कॉपी पेस्ट कर लिया, राहुल गांधी मुद्दा उठा रहे थे। हम बात कर रहे हैं कि बिहार और आंध्र प्रदेश को दे दिया, अब हेडलाइन मैनेजमेंट हो गया ये।
ओके।
हर बजट का एक हेडलाइन मैनेजमेंट होता है। तो मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी जो चाह रहे थे वो कर लिया। अब जरा बिहार, आंध्र प्रदेश वाला सोचिए, जगन मोहन रेड्डी की ही वजह से कितने बिल थे जो पास हो गए, तो जगन मोहन रेड्डी ये सब क्यों नहीं मांग रहे थे?
हम्म
इसका मतलब कि वो डेवलपमेंट वाले पॉलिटिक्स पर नहीं जा रहे थे। ये कोई चंद्रबाबू नायडू के घर में या टीडीपी पार्टी के दफ्तर में तो जाना नहीं, ये कोई नीतीश कुमार के घर में तो जाना नहीं। ये दोनों नेता नीतीश कुमार और नायडू दोनों डेवलपमेंट पॉलिटिक्स वाले हैं। और आपको याद होगा जब हर कोई कास्ट सेंसस कह रहा था तो नायडू जी स्किल सेंसस कह रहे थे। तो मुझे लगता है कि ये अच्छी वाली राजनीति है, इसमें संतुलन साधा है और दबाव तो है, ऐसा आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं।
हम्म
दबाव है भाई, 240 पे जो भी होगा, 32 सीट कम है ना, तो 32 सीट का दबाव तो बहुत होता है। लेकिन चूंकि उनको भी पता है कि उनके पास भी कोई विकल्प नहीं।
ठीक है, दबाव कराते कराते कहीं ऐसा तो नहीं कांग्रेस कैश 22 सिचुएशन में आ गई है, क्योंकि नकलची बजट जैसे ही आप कह रहे हैं तो आप उसे क्रिटिसाइज नहीं कर सकते ना आप,
आप उसे क्रिटिसाइज नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
देखिए ये जो नकल ये जो नकलची बजट और स्कीम है सब उत्तर प्रदेश में बहुत झेलते हैं।
मतलब बजट को तो आपको अच्छा बताना पड़ेगा।
कैसे झेलते हैं? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन होता है तो अखिलेश यादव कहते हैं तो मेरा प्लान था। प्लान था मतलब आपने पाँच परसेंट ज़मीन भी एक्वायर नहीं करी थी, मेरा प्लान था। आप बुंदेलखंड एक्सप्रेस बनाते हैं, आप कोई हॉस्पिटल बनाते हैं, कहते हैं तो मैंने सपने में सोचा था, ये तो मैंने वहाँ बात करी थी। मतलब जो उन्होंने भाषण में एक बार कह दिया, वो कहते हैं जब भी ज़िंदगी में कोई इस पर काम करेगा तो मेरा प्लान होगा। तो हम उत्तर प्रदेश में इसको बहुत सुन चुके हैं। देखिए उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और बिहार, हाँ भारत की दो बड़े राज्य हैं, उनमें कुछ विकास होगा तो भारत का विकास होगा। मैं तो जाऊंगा एक दिन पहले जो जो इकोनॉमिक सर्वे आया उसमें मेरे ख्याल से इतने अच्छे मैक्रो फंडामेंटल्स मैंने नहीं सुने पिछले बीस साल में, जिसमें जब चाइना की जीडीपी पाँच परसेंट से बढ़ रही है, यूएस यूके की एक परसेंट दो परसेंट से बढ़ रही है, मुझे पांच बड़ी इकोनॉमी है, हमारा सात परसेंट ग्रोथ है, हमारी आईएमएफ कह रही है आप साढ़े छः सात परसेंट से ग्रोथ करेंगे करेंगे। पता लगता है कि आप इन्फ्लेशन दस दस साल में देखें तो बेस्ट मैनेज सीपीआई डब्ल्यूपीआई दोनों कंज्यूमर और होल प्राइस जो होलसेल है वो दोनों दस साल में नरेंद्र मोदी का सबसे अच्छा है। अगर थोड़ा उसके आसपास है तो वो जनसंघ की सरकार का है नाइनटीन सेवेंटी सेवन का केवल। फिर आप देखें कि आपका आपका शेयर मार्केट है आज शायद ऊपर नीचे हो, लेकिन शेयर मार्केट कितना मार्केट कैप कर रहा है, वो ग्यारह लाख करोड़ का मार्केट कैप कर रहा है जो विश्व के पांच बड़े देशों में है। आपका जो फॉरेन रिजर्व है आपके जो फॉरेन डेट के बिल्कुल बराबर है। आप किसी भी मैक्रो इंडिकेटर में देखें आप दस बड़ी पांच बड़ी इकोनॉमी के बराबर हैं। तो मेरे ख्याल से नरेंद्र मोदी के लिए बहुत अच्छा मैदान है कुछ भी काम करने का, उनके पास अच्छा मैदान है बड़ा काम करने का।
तो देखिए
बाकी ये जो चटपटी खबरें हैं तो ऊपर नीचे चलती रहेंगी।
अब लेकिन आप इतना अच्छा अच्छा बताएँगे तो फिर रोहन का दर्द आ जाएगा।
तो अब
और सही बात है वो। अरे भाई कम से कम दस लाख तक तो टैक्स फ्री कर दिए होते।
नहीं वो होना चाहिए। देखिए मिडिल और उससे
क्या तमाशा है, एक बार एक लाख, एक बार एक लाख, एक और स्लैब।
और हर्षवर्धन सबसे बड़ी दिक्कत क्या है ना, बेचारा मिडिल क्लास का आदमी मतलब पूरा बजट सुनता है, सत्तर मिनट से उसे कोई लेना देना नहीं होता, सबसे एंड में बोलेंगे एक तो, और कुछ नहीं बोलेंगे हर बार, तो तो उस पर भी दिक्कत होती है।
तो नहीं, और उस पर जो मुश्किल होती है कि बाद में उसको समझाएँगे कि सब तो मिडिल क्लास के लिए ही है सारा कुछ जो है, तो मिडिल क्लास और शेयर बाजार, मतलब टैक्स पेयर और शेयर बाजार, वो एक तरह से रिएक्ट करता है।
हाँ हाँ द हाँ न्यू मिडिल क्लास के लिए आज तो मोदी जी ने बोला।
वो नाराज होता है, गुस्से में नथुने फुलाता है, लाल लाल हो जाता है, जैसे आज भी शेयर बाजार दिखा।
हाँ।
और जब शेयर बाजार बंद होने की तरफ आ जाता है तो फिर वो ठंडा जाता है, वो कहता है नहीं यार अल्टीमेटली गवर्नमेंट ठीक है, अंत में तो बड़े विजन वाली है, बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पे काम कर रहे।
ठीक भैया इंफ्रा में ग्यारह लाख करोड़ रुपए स्पेंड हो रहा है।
तो ऐसे ही टैक्स पेयर वाला भी मान जाता है, वो भी कहता है कि हाँ यार ठीक है, नहीं हुआ लेकिन कम से कम लॉ एंड ऑर्डर ठीक है, अच्छा चलो पॉलिसी पैरालिसिस तो नहीं है, अच्छा चलो ठीक है कुछ इंडस्ट्री तो लगेगी, अच्छा चलो ठीक है किसान के लिए कुछ तो हो रहा, मतलब इस तरह से मान जाता है। तो शेयर बाजार और जो टैक्स पेयर है वो दोनों एक तरह से गुस्साता है, लाल होता है, फिर बंद होते होते ठीक हो जाता है।
फिर
तो वही है, तो ये मोदी जी जानते हैं, इसीलिए ज्यादा देना क्यों, घर का बच्चा है, समझदार बच्चा है।
ठीक हो जाता है। लेकिन मोदी जी जानते हैं तो इसीलिए उसी को फॉर ग्रांटेड भी ले, उसी को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, तो फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। मिडिल क्लास को कब तक फॉर ग्रांटेड लिया जाएगा ऐसे?
नहीं, मेरे को लगता है पेनास की कहना ये है जो हर्षवर्धन जी भी कह रहे हैं कि इंडिया आज की डेट में ना टैक्स आपको करती है डेवलप्ड नेशन की तरह।
हम्म
ये नहीं कि ये इस सरकार की बात है या
हर कोई।
ट्रू।
हर सरकार की, क्योंकि देखिए टैक्स कलेक्शन से ही आप डेवलपमेंट की तरफ बढ़ सकते हैं। टैक्स कलेक्शन नहीं होगा क्योंकि इंडिया में टैक्स को लेके इवेशन बहुत था। पिछले दस सालों में आपने देखा किस तरीके से टैक्स का इवेजन घटा है। और सबसे बड़ा जो पॉलिसी निकाली वो ये निकाली कि आप तीन साल से पहले के जो आपके आर्ग्यूमेंट्स हैं टैक्स को लेके, आपके रिकॉर्ड्स को समन नहीं किया जा सकता सात साल तक। और दूसरा आपको बेनिफिट भी बहुत दिए। हालांकि जो थोड़े से पेचीदा मामले हैं वो ये हैं कि कैपिटल गेन जो है उसको लेके बड़ा क्वेश्चन मार्क है।
हाँ,
अब आपने शॉर्ट टर्म गेन पे बढ़ा दिया पंद्रह से बीस परसेंट, दस से साढ़े बारह लॉन्ग टर्म पे।
बीस, साढ़े बारह
दैट मीन्स कि अगर मेरी प्रॉपर्टी भी है, प्रॉपर्टी का आप एक तरफ बीस से साढ़े बारह कम कर रहे हैं, लेकिन अगर सपोज करिए कि मैंने म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट किया, जो कि हम लोग सारे आज की डेट में टैक्स सेविंग प्लान्स करते हैं,
करते हैं, सारे करते हैं, क्योंकि आप बैंक में इंटरेस्ट दे नहीं रहे, एफडीज पर इंटरेस्ट अब बचा नहीं है, पीपीएफ की ब्याज दरें भी अब कहाँ जाती हैं सबको मालूम है।
बिल्कुल एब्सोल्युटली। और इंडिया की सेंसेक्स मार्केट इतनी खूबसूरत चल रही है अस्सी हज़ार से ऊपर, तो वहाँ पे मुझे लगता है कि रिलीफ देना बहुत ज़रूरी था।
हम्म,
जो हर्षवर्धन जी भी कह रहे हैं वो दर्द तो होगा ही होगा, क्योंकि आफ्टर ऑल मिडिल क्लास तो मिडिल क्लास ही, मिडिल क्लास का अगर दर्द नहीं आप सहन करेंगे तो फिर आपको वोट्स कहीं ना कहीं आपको
नहीं, थोड़ा सा डिस्करेज करना भी हुआ ना। अगर आप अभी भी कॉर्पोरेट टैक्स 25 परसेंट पर रहेगा, जो बहुत अच्छा है, मैं मानता हूँ बहुत अच्छा काम किया, क्योंकि जो हमारी पीयर कंट्रीज हैं उसमें कम था तो वहां चला जाता इन्वेस्टमेंट। लेकिन जब आप कॉर्पोरेट टैक्स को 25 परसेंट कर रहे हो और हमें आप 30 परसेंट पे कर रहे हो 15 लाख के ऊपर, 15 लाख आज के समय में क्या है? आप जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम लाए उसमें भी एक लाख आप कह रहे हो, इसका
एक लाख लिमिट।
वही वही मैं कह रही हूँ कि मतलब आप मान के चल रहे हो।
मतलब कि आप 12-15 लाख को आप मिनिमम एक कहें कि नॉर्मल मानने लगे हो। दूसरा, आप डिस्करेज कर रहे हो इस तरह से पैसे कमाने वाले के लिए, मतलब उसमें कोई लिमिट नहीं बदली है। इवन जो प्रोफेशनल्स के लिए था वो भी कोई स्कीम नहीं बदली। कैपिटल गेन्स में तो इंडेक्सेशन खत्म करके आपने नुकसान कर दिया है। तो अगर इस वाले पहलू पे जाएंगे तो बहुत सी चीजें, लेकिन कमाल की बात यह है कि इस पर विपक्ष कोई हमला भी नहीं कर रहा है।
हाँ, कोई नहीं कर रहा है, मैं वही मैं भी वही सरप्राइजिंग हूँ कि किसी को मिडिल क्लास के वोट चाहिए नहीं
कमाल की बात यह है। तो पॉलिटिकली जो इनको
हाँ
क्या?
साधना था, पॉलिटिकली जो इनको साधना था मोदी जी को, वो साध लिया।
हाँ हाँ
हम्म
सारी चर्चा इस पे हो रही, और वो रोजगार वाली स्कीम सचमुच बहुत अच्छी है।
हाँ
एक बार आप उस साइकिल में आ जाते हैं ना, तो हम लोग बार बार आप नौकरी में आ गए, एक बार मिल गया तो चलो ठीक है, कंपनी हो गई, किसी को काम हुआ तो फिर वो पकड़ने लगता है, तो उस नेट में आप आ जाएंगे।
हाँ, एक बार आप उस एक स्ट्रक्चर में, हाँ। हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि विपक्ष पहली बार ट्रैप में फंसा है इस सरकार के। लंबे समय से जो उसने अपने आप को एक्ट करने वाले रोल में ला दिया था, इस बार वो रिएक्ट कर रहा है।
वो भी अपना मुझे लगता है कि जिस तरीके से डीबीटी ना, direct benefit transfer scheme, इस इस स्कीम ने एनडीए को 2022 के चुनाव में यूपी में भी जिताया और 2019 के लोकसभा में भी जिताया।
direct bank transfer,
आप चाहे लोकसभा की सब्सिडी देख लीजिए, उज्ज्वला योजना या उजाला, तो जो डीबीटी जो योजना है वो कहीं ना कहीं बेनिफिट जरूर करती है, क्योंकि मिडिल मैन की एलिमिनेशन हो जाती है। तो अब जो नई स्कीम है वो डीबीटी ये कह रही है कि आपके जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, एक करोड़ लोगों को 500 कंपनीज में शुरू के दिनों में ही एक महीने की सैलरी पंद्रह हज़ार, जिनकी एक लाख की तनख्वाह भी है, एक लाख की तनख्वाह आप सोचिए, उनको भी पंद्रह हज़ार एक महीने में वो बोनस देना, इट्स ये कोई ये कोई छोटी चीज़ नहीं है।
हम्म
तो वो एक अनएम्प्लॉयमेंट को हटाने का ही ज़रिया है। ये मैं कहूँगा एक सिल्वर लाइनिंग भी है बजट में और बड़ा खूबसूरत मूव है।
पर क्या लगता है कि शांतनु बहुत प्रेशर कहीं ना कहीं था, मतलब चाहे आप कितने भी थ्रू आउट अपने इलेक्शन कैंपेन में से नकारें कि हमने दो करोड़ नौकरी दी, हमने ये किया वो किया, लेकिन कहीं ना कहीं प्रेशर था, क्योंकि आज जब वित्त मंत्री ने अपना भाषण पढ़ना शुरू किया तो उसमें रोजगार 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 वही छाया भी रहा है पूरा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
बुरी बात नहीं है, लेकिन हाँ आ,
नहीं बिल्कुल, नहीं बिल्कुल आपने ठीक कहा, क्योंकि अगर डेटा देखें चाहे जो एसबीआई और आईआईएम अहमदाबाद की रिपोर्ट आती है जिससे पता लगता है कि जो हमारे ईपीएफओ नए ईपीएफओ के नए अकाउंट खुले उससे साढ़े साढ़े बारह लाख करोड़ जॉब्स आए हैं पिछले दस साल में।
साढ़े बारह करोड़।
और पता भी लगता है कि 2018 में जो 18 परसेंट अनएम्प्लॉयमेंट रेट था वो 10 परसेंट आया। लेकिन हाँ, कई बार वो बात चिपकती नहीं है, तो आपको उसको सामने से जाहिर करके कहना पड़ता है। और चाहे वो इंटर्नशिप हो चाहे वो अप्रेंटिसशिप हो, उस पर अच्छा काम हुआ है पिछले दस साल में। और उसको एक स्कीम के माध्यम से ला देना कि 500 कंपनियों में एक एक महीने के लिए इंटर्नशिप दी जाएगी, इसमें पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे पूरे साल हर महीने और छः हज़ार रुपये एक बार में दिया जाएगा। तो ये जब बच्चा इतना सारा वर्कफोर्स में जाएगा, हम लोग जब कंपनियों में जाते भी हैं तो बात करते हैं, जब बड़े बड़े सीईओ से पता लगता है कि भाई आपके कॉलेज से बच्चे निकल रहे हैं वो एम्प्लॉयबल नहीं है। इस बार आपने देखा आईआईटी मुंबई तक का जो प्लेसमेंट है वो साठ परसेंट सत्तर परसेंट हुआ है कि वो एम्प्लॉयबल नहीं है। ऐसा नहीं कि कंपनियां नहीं है, उनको रिक्वायरमेंट नहीं है। आपने देखा होगा इन्फोसिस हायर करती है और छः महीने मैंगलोर के कैंपस में रखकर ट्रेनिंग देती है, तो उसका तो छः महीने डेड डेड कॉस्ट है, वो पेमेंट कर रही है और छः महीने ट्रेनिंग कर रही है। तो ये अगर वो इंटर्नशिप के द्वारा जिसके पैसे सरकार दे रही है, तो मेरे ख्याल से कंपनियों के लिए तो हाथों हाथ लेंगे वो इसको। तो मेरे ख्याल से अच्छा तरीका है और एक प्रेशर था भी कि एक नैरेटिव भी चला जाए और काम भी सच का हो, तो मेरे ख्याल से सही बात है ये।
मतलब कुछ तो है, मतलब इस बजट में ऐसा कुछ तो है कि जो राहुल गांधी अखिलेश जो हैं पूरे टाइम थ्रू आउट कहते रहे, जो नैरेटिव फॉल्स ट्रू वो अलहदा बात है कि वो रिफ्लेक्शन हमें बजट में दिखा है।
नहीं इसमें नहीं नहीं देखिए रोज़गार के मुद्दे पर कोई फॉल्स ट्रू नहीं होता है।
हम्म।
बाज़ार में लोग हैं काम करना चाह रहे हैं उनकी आवाज़ विपक्ष उठाए ये लोकतंत्र का यही तरीका है। दूसरी बातों पे हो सकती है वो संविधान आरक्षण वाला वो झूठ था वो अलग बात। लेकिन ये तो हमेशा रहेगा ना भाई रोज़गार कभी भी किसी को लेकिन यहाँ जो बात होती है कि क्या क्वालिटी एम्प्लॉयमेंट।
बिल्कुल।
अब ये आप ध्यान दीजिए 2014 से जब से सरकार आई जो स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री थी राजीव प्रताप रूडी से लेकर और अभी तक उसने बहुत अच्छे से काम नहीं किया। दुर्भाग्य रहा कि कोई भी मंत्री, और मुझे लगता है कि इस पे मोदी जी को जरा सोचना चाहिए कि कोई एक ऐसा मिनिस्टर आए जो इसी को तय करके करे कि हम देश में ऐसे मिशन मोड में कि हम देश में ऐसे दो करोड़ लोगों का स्किल अपग्रेडेशन करेंगे, यानी उनका जो कौशल है उसको हम ऐसे विकसित करेंगे कि वो एक लेवल ऊपर बढ़ के जाएँगे।
बिल्कुल मिशन मिशन मोड में, मिशन मोड में बिल्कुल।
अब ये जो 500 कंपनियों के साथ है, अगर ये ज़मीन पर उतार लेगा, अगर मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि कई बार बजट में कई ऐलान होते हैं वो ज़मीन पर उतरते नहीं दिखते।
अगर ये उतर गया तो यकीन मानिए ये जो सरकार जो कई नैरेटिव में पिछड़ती दिख रही थी, अचानक वो बदल जाएगा, अचानक वो सब कुछ चेंज हो जाएगा। फिर वो आ, सरकारी नौकरी, बैकलॉग, ये भर्ती, वो भर्ती, वो सब बदल जाएगा। लेकिन ये हो जाए तब, अब इसमें इंडस्ट्री के लिए भी अच्छा है, अगर उनको ऐसे लोग एक बार सेट ऑफ पीपल मिल गए तो उनको वो आगे बढ़ाएंगे, उनको ट्रेंड करेंगे और वो आगे के लिए उनके लिए एसेट बन जाएंगे। तो मुझे लगता है ये दोनों तरफ से है। बस अब सवाल यही है कि इसको इंप्लीमेंट करने का कोई जो तरीका है, और मैं बार बार कहता हूं टाइम बाउंड फॉलोअप के जो मैकेनिज्म है उस पर इस सरकार को फिर से जूझना पड़ेगा इन मुद्दों पर।
अभी तक तो नकलची बजट, कॉपी पेस्ट बजट और ये सब कहा जा रहा है, लेकिन जब इस बजट पर सदन के भीतर एक मैच्योर चर्चा होगी तब क्या किन मुद्दों को लेकर विपक्ष आएगा, ये भी दिलचस्प होगा। लेकिन एक चीज जो अभी से एक नैरेटिव हो गया रोहन, बिहार तो बहुत खुश है, नीतीश तो आज मतलब जैसे कहते हैं ना कि गदगद होंगे कि फाइनली मैंने अपनी वो रसूख और वो मेरी इंपॉर्टेंस है और मैं पैसे भी ले आया हूँ। लेकिन बहुत सारे लोग बहुत कह रहे हैं कि महाराष्ट्र का क्या गुनाह था भाई, पश्चिम बंगाल का क्या गुनाह था, और इन सब के बीच यूपी कहाँ है?
नहीं। नहीं देखिए, मैं नहीं मानता। पहली बात तो ये, यूपी को पूर्वांचल एक्सप्रेस वे मिला है पैंतीस हज़ार करोड़ का, जिसमें सेंटर का सेंटर का बजट है।
उतना जिक्र यूपी का नहीं जितना जिक्र
और मैं अगर महाराष्ट्र की बात करूं, अभी तीन बड़े प्रोजेक्ट्स प्रधानमंत्री पिछले हफ्ते ही लॉन्च करके आए हैं वहाँ पे। आपने पहली बार ही देखा होगा कोस्टल रोड जो वहाँ पे डेवलप हुई है, बाईस हज़ार करोड़ की लागत से बनी हुई कोस्टल रोड। मुझे नहीं लगता कि पिछले तीस सालों में कभी इतनी बड़ी कोई रोड बम्बई जैसे, जहाँ पे समुद्र के किनारे लोगों को बसाना मुश्किल है, अपार्टमेंट खरीदने वहाँ पे मुश्किल है, वहाँ पे सड़क बनाना कितना, आप सोचिए कितना कठिन काम है, और साथ में टनल वो जारी है। मैं खुद अभी एक हफ्ते वहाँ पे रहा, तो मैंने जब टनल में, तो ऐसे नहीं कि महाराष्ट्र को मिला नहीं, ये कहना तो बहुत गलत बात है। बिहार एक पिछड़ा हुआ दर्जे से घूमता हुआ स्टेट है, तो अगर आप उसको अब पहली बार ही आप इतने दस सालों में अगर आप दे रहे हैं, ये एक अलग बात है कि कोलिशन गवर्नमेंट की कुछ पुल्स एंड प्रेशर होते हैं, उसके तहत उन्होंने मांग लिया और ले भी लिया। तो मैं तो हैरान हूँ कि तेजस्वी यादव वो जब नीतीश सरकार चला रहे थे तब क्यों नहीं ये मांगी गई मांगी, और अगर मांगी रखी गई तब तो, तो सिर्फ कास्ट सर्वे पे फोकस जा रहा था ओबीसी की कि हमें कास्ट सेंसस चाहिए, तब के डेवलपमेंट में तो विकास पे तो फोकस था नहीं।
नहीं, एक दौर वो भी था जब डबल इंजन की सरकार भी चल रही थी।
हाँ नहीं, वो वो दौर भी था, लेकिन उसमें उसमें पुल्स एंड प्रेशर एक अलग थे। और और वो मैं आपको कहूँ कि कोलिशन गवर्नमेंट की पुल्स एंड प्रेशर एक अच्छी भी राजनीति है कि कहीं ना कहीं कोलिशन सरकार होती है जहाँ पे वहाँ पे स्टेट्स को बेनिफिट ज़रूर होता ही होता है। आप चाहे यूपीए उठा लीजिए, केरला का और कर्नाटका का और राजस्थान का वो दौर उठा लीजिए 2004 से 14 का। तो ऐसा नहीं है कि गहलोत सरकार ने टूरिज्म के अंदर 12 से तेरह हज़ार करोड़ के अंदर ट्रेन सर्किट्स ना चलाई हो उस समय रॉयल राजस्थान से लेके बड़ी बड़ी ट्रेन्स। तो कहीं ना कहीं जो सरकारों की प्रायोरिटीज़ और फोकस होती है वो बदलती रहती हैं। और अगर इस सरकार की आज बिहार फोकस है तो मुझे तो इसमें बड़ी एक खुशी लग रही है कि आफ्टर ऑल इतने सालों बाद जाके बिहार में हम कुछ वैसा विकास देख पाएंगे, चाहे वो गंगा के ब्रिजेस को लेके हो, चौबीस छब्बीस हज़ार करोड़ का जो हाँ ब्रिज बने रहे,
बस ब्रिज बने रहे, ब्रिज बने रहे, बनते बनते ना टूट जाए, बने रहे।
ब्रिज बने रहे वो वो तो बहुत ज़रूरी। एक एक ज़रूरी बात देखिए, कई बार होता है ना, मैं बार बार एक बात कह रहा हूँ और इसको मैं चाहूँगा कि लोग भी इसको समझें।
हाँ,
नैरेटिव नरेंद्र मोदी जी जो चाहते थे वो हो गया। बिहार में रेल कोच फैक्ट्री लगी, देश की सबसे बड़ी रेल कोच फैक्ट्री वहाँ लगी। नालंदा का रेस्टोरेशन शुरू हो गया, यूपी के समय में उसकी शुरुआत हुई, बाद में वो अस्थायी कैंपस में चला, अब वो बड़ा कैंपस बन गया, अभी वो हो गया। एयरपोर्ट के अपग्रेडेशन का काम हुआ, एयरपोर्ट दरभंगा और एक और दो एयरपोर्ट बने। हाईवेज को लेकर गंगा पे सबसे लंबा पुल वो बना, ये सब पिछली सरकार में हुआ है, लेकिन इस बार उसको इसी तरह से पेश किया जा रहा है। अब क्या आपको लगता है कि 48 लाख बीस हजार करोड़ का जो टोटल बजट है, जिसमें ढाई लाख करोड़ से ज्यादा ग्रामीण विकास है, वो देश के अलग-अलग राज्यों में नहीं जा रहा होगा? जो एक लाख बासठ हजार करोड़ का एग्रीकल्चर और एलाइड सर्विसेज में वो नहीं जा रहा होगा? सवाल यह है कि हेडलाइन कैसे मैनेज करनी। तो हेडलाइन दो है, एक हमारे दोनों सहयोगी इंटैक्ट हैं, वो पॉलिटिकली बोल नहीं सकते, उनको सब कुछ मिल गया है। दूसरा, रोजगार पर इस सरकार ने बहुत काम किया।
बड़ा काम किया।
और एक चीज और जो जिसकी चर्चा कम हो रही, एमएसएमई के लिए इस
एग्जैक्टली
यस
बजट में बहुत कुछ आया है। एमएसएमई में एक तो उन्होंने बताया कि हमारा जो डैशबोर्ड काम कर रहा है, हमारी जो मॉनिटरिंग है, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल बनाने की बात कर रहा हूं। और मैं ये कहूंगा, देखिए एमएसएमई को लेकर आ, मतलब चूंकि हम लोग उस लिहाज से जानते हैं, बहुत सी चीजें हैं जो कोविड के बाद गड़बड़ हुई। आपकी जो ECLG credit guarantee linked scheme थी, उसने बहुत काम किया और बहुत एमएसएमई को बचाया, लेकिन कोविड के समय के बाद बहुत से एनपीए हो गई एमएसएमई।
जी। बिल्कुल।
ट्रू।
आपको उनकी हैंड होल्डिंग की जरूरत है। अगर किसी की नीयत है कि वो फैक्ट्री चलाना चाह रहा है तो आप उसको आगे बढ़ के, और आमतौर पर होता है कि एक बार जिसको विशियस साइकिल कहते हैं, जो इंटरेस्ट का होता है कि एक बार वो पड़ गया तो पता चला कि पांच करोड़ का कर्ज है, वो पचास करोड़ हो गया, तो वो बेचारा पहले ही फैक्ट्री बन चुकी, कहां से करेगा? तो उस पर काम करना चाहिए। अच्छी बात है कि इसमें बताया भी गया है कि अट्ठाईस हजार ऐसी यूनिट्स को हम बचाने में कामयाब रहे। दस लाख करोड़ से बीस लाख करोड़ कर दिया जो उसकी है, और हंड्रेड करोड़ का कर दिया है जो एमएसएमई को वो देना है। तो एक तरह से कहें कि उसकी हैंड होल्डिंग बहुत अच्छे से की गई है। उसके अलावा आप देखिए तो बजट में जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर, कैपिटल एक्सपेंडिचर ग्यारह लाख ग्यारह हजार करोड़ पे है, जितने भी ऐसे प्रोग्राम थे इस बार, हालांकि बजट में गति शक्ति का नाम बहुत नहीं आया, वो मैं सुनना चाह रहा था लेकिन नहीं आया, लेकिन उसको तो मैं कह रहा हूं कि हेडलाइन जहां ये सरकार ले जाना चाहती थी वहां गई।
हम्म।
बजट एलोकेशन कंटिन्यूटी में है, वही सब कुछ है, उसी को आगे बढ़ाने की कोशिश है।
चलिए, तो मोदी जी तो अपने मन माफिक काम जो हेडलाइन बनाने में और जो मैसेज देने में कामयाब तो हो रहे हैं, क्योंकि बजट तो देखिए हर साल आता है और एक कंटिन्यूएशन में ही था इंटरिम बजट का, लेकिन राहुल गांधी क्या फंस गए हैं?
जी। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए खा बिल्कुल।
मतलब अब आप ना तो क्रिटिसाइज कर सकते और ना ही उससे बैक पर जा सकते। नौकरी आपने मांगी थी, यहाँ भरपूर दे दी है।
बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, उनके पास दो मुद्दे थे कि आप दो बैसाखियों पे हैं, वो किस दिन आपको छोड़ देंगे।
जी।
इन दो प्रोमिसेस के बाद जो बिहार के साथ, आंध्र प्रदेश के साथ है, वो मुद्दा ही खत्म हो जाता है। आप जॉब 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 कर रहे थे, उस पर एक बड़ा कॉम्प्रहेंसिव है, हेडलाइंस हर न्यूज़पेपर की, हर वेबसाइट की, हर यूट्यूबर की जो हेडलाइन है वो जॉब के अराउंड है। देखिए, जो अभी जो एमएसएमई की बात करी वो बहुत इंपॉर्टेंट है और सच में कोर मुद्दा जो लोगों को पता होना चाहिए वो वो है। अगर हम पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी की बात करते हैं, दस ट्रिलियन इकोनॉमी की बात करते हैं, वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के बिना नहीं हो सकती। और मार्च 2024 में जो हमारा पीएमआई इंडेक्स होता है, जो हमें एक इंडिकेटर देता है मैन्युफैक्चरिंग का, वो 16 साल में सबसे ज़्यादा था, करीब 60 के आसपास था वो इंडेक्स। और इस बार अगर आप चाहे इकोनॉमिक सर्वे देखें, उसमें भी जब बार बार ये बात कही गई है कि जितने से लेबर रिफॉर्म करे जाएंगे, कल्पेबिलिटी हटाई जाएगी, बहुत सारे ऐसे सड़े गले नियम हैं जो दिक्कत देते हैं। आपको पता है सिंगापुर में पर स्क्वायर फुट स्पेस कम है एक एम्प्लॉय की, और भारत में वो ज़्यादा है। तो वो स्पेस कम के, ऐसा ना हो कि आप एक छोटा बिजनेस पचास लोगों का लगाना चाहें, वो आपको सिंगापुर या हांगकांग में लगाने से महंगा भारत में होगा। तो वो जो पिछले दस साल से काम हो रहा है और इकोनॉमिक सर्वे में और आज के बजट में भी जो बार बार कहा गया है कि बिजनेस को करना आसान किया जाएगा, I think ये बात हर दर्शक को पता होनी चाहिए। हम सरकारी जॉब करते हैं, दो ढाई परसेंट सरकारी जॉब है पूरे भारत में। आप प्राइवेट सेक्टर की सारी जॉब लगा दें, दस पंद्रह परसेंट वो है, पंद्रह परसेंट के अंदर सारा ऑर्गेनाइज सेक्टर खत्म हो जाता है। उसके बाद तो नया आपको धंधा लगाना आसान करना ही पड़ेगा, चाहे कितनी अब देखिए पॉलिटिकल हेडलाइन नहीं बनाता है वो,
हाँ, मतलब सबको ही सबको ही सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती है, अब इसको इसको आपको मानना पड़ेगा।
नहीं, क्योंकि वो दो परसेंट है केवल।
पहले जो
जहां मुझे पांच बाबू रखने हैं, मैं पचास बाबू नहीं रख लूंगा वहां पे।
हाँ,
तो I think ये बात भी क्लियर है कि प्राइवेट सेक्टर ही नौकरी देगा। प्राइवेट सेक्टर मैं तो लगाऊंगा नहीं, सरकार तो लगाएगी नहीं, वो कौन लगाएगा, मुझे उसको आसान करना पड़ेगा। उसकी जो चर्चा हुई है पिछले दस साल में और बजट, बजट में खासकर, इकोनॉमिक सर्वे में खासकर, यहाँ तक बात हुई है पहली, पहली बार एआई ट्रैवल कर गया इकोनॉमिक सर्वे में कि भाई एआई से हमारी जॉब जा सकती है, तो हम उसका भी कॉग्निजेंस लेना पड़ेगा, तो एआई रिलेवेंट जो स्किल्स है वो भी देनी पड़ेंगी। तो मेरे ख्याल से जो बात हुई है इकोनॉमिक सर्वे में आज के बजट में, वो काफ़ी भविष्य को देखते हुए हुई है।
वैसे तो मतलब ये बेमानी होता है कि विपक्ष को बजट पसंद आ जाए, मतलब वो तो पहले से तय करके बैठे होते हैं कि क्या लाइनें बोलनी है।
वो तो हाँ
कई बार
नहीं, एक तरह से कॉपी पेस्ट बोल के उन्होंने तारीफ कर दी।
हाँ, तो कई बार तो वो नकलची budget, copy paste budget, inspired, वो सारी चीजें हैं, लेकिन अखिलेश ने ऐसा नहीं बोला।
हाँ।
अखिलेश तो कह रहे हैं ग्यारहवें बजट में बेरोजगारी, महंगाई, किसान, महिला, युवा का मुद्दा नौ दो ग्यारह हो गया।
नहीं, अब मैं मैं इस बात से हैरान हूँ कि अखिलेश तो सैंतीस सीटें जीत के आ रहे हैं उत्तर प्रदेश में, और अगर आज भी उनको ये बात नहीं महसूस हो रही है कि जो देश का जो युवा है वो कहाँ पे जाके खड़ा है। अट्ठारह से बीस देशों में और यूएसए में ही अट्ठाईस सीईओज हैं जो इंडिया से निकले हुए, इंडिया के आईआईटीज़ से निकले हुए पिछले दस सालों से सीईओज बन गए। तो मुझे नहीं पता कि और कौन सी जॉब्स होती हैं जो एम्प्लॉयमेंट होती है। अखिलेश यादव के समय अगर स्कैम्स और स्कैंडल्स हुए, चाहे वो गोमती रिवर फ्रंट में लेके हुआ हो, चाहे वो एक्सप्रेसवे में हुआ, तो एक एक वो दौर था जब युवा सिर्फ स्कैम्स और स्कैंडल्स को सुना करता था, आज वो जाके सीईओज बन रहा है। ये मैं ज़रूर मानता हूँ कि मिडिल क्लास में जो हमने पंचेज अभी डिसाइड किए वो कहीं पे मौजूद नहीं है, पर इस बात से तो आप नहीं पीछे हट सकते इस बात को मानने के लिए कि किस तरीके से स्किल डेवलपमेंट में आज भी प्रधानमंत्री ने 10 लाख करोड़ का जो बजट है वो स्किल डेवलपमेंट के लिए रखा है और बाकी 10 लाख उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए रखा है। तो कौन सा ऐसा दौर था जब पूर्वांचल में बलिया से लेके देवरिया से लेके पूर्वांचल के उन शहरों में मकान बना करते थे प्रधानमंत्री पीएमएवाई योजना के अंदर। मैं पीछे 2019 के चुनाव से लेके पिनाज आपको बताऊं कि 2024 में भी जायस जैसे शहर में गया। जायस वो शहर है जहाँ पे पद्मावती के लिखने वाले पोएट जायस, मोहम्मद जायस रहते हैं। मैं वहाँ पे देख के हैरान रह गया कि वो मुसलमान परिवार भी है जिनके घर के बाहर प्रधानमंत्री आवास योजना पीएमएवाई लिखा हुआ है जायस में, अमेठी में। तो अगर प्रधानमंत्री आवास योजना में 10 लाख करोड़ का बजट आज आप और दे रहे हैं, आपके पास में कोई चुनाव तो है नहीं जो लोकसभा का अभी आपको अगले साल जीतना है, और यूपी से आपको कोई चुनाव का कोई बेनिफिट भी नहीं होने वाला। तो 10 लाख करोड़ जो कवर्ड है पीएमएवाई की स्पेस, आप वो सोचिए कि कितनी वो पूर्वांचल की बैकवर्ड एरियाज हैं जहां पे आज वो मकान खड़े हुए हैं। और उसी तरीके से नॉर्थ ईस्ट में आज उन्होंने एक फोकस रखा है जहां पे पीएमएवाई की रीच हो रही है।
देखिए, योजनाओं की रीच से आपने 2019 जीता कि आपने जितनी बेनिफिशरी योजनाएं थी, मेरे को लगता है हर्षवर्धन जी उसके बाद ये लगने लगा कि ये तो हमारा हक है, मतलब ये तो दे और क्या दे रहे हो, what extra.
ठीक बात है।
तो क्योंकि अगर ऐसे ही अगर बेनिफिशरी से ही अगर जीतना होता तो फिर शायद जो नतीजे आए उत्तर प्रदेश से कम से कम वो तो नहीं आते।
नहीं, मुझे लगता है कि देखिए ये तो ह्यूमन नेचर है, मानवीय प्रवृत्ति है, नेक्स्ट लेवल तो होता ही है।
हम्म।
सड़क एक वन वे है और वो दोनों तरफ का रास्ता मिल गया तो ठीक है, फिर लगता है चार लेन की हो जाए, फिर छह लेन हो जाए, फिर वो थोड़ा एक्सेस कंट्रोल वाली हो जाए, कोई आए ही ना बीच में, हम सौ सवा सौ की रफ्तार में चले।
तो फोर लेन एट लेन हो जाए,
मुझे लगता है कि ये किसी भी, जिसको कहते हैं ना कि ह्यूमन डेवलपमेंट के लिहाज से बहुत बेहतर है। ऐसा एस्पिरेशन नहीं होगी तो फिर तो आप पीछे चले जाएंगे, और अगर ये नहीं होता तो मोदी जी क्यों आते, फिर तो जो सरकार थी वो चलती रहती। तो मुझे लगता है इसको तो दोष नहीं देना चाहिए, पब्लिक को जो मिलेगा उसके आगे की मांगेगी। लेकिन अब जैसे इसमें एक दो चीजें हैं जिसकी चर्चा बहुत कम होगी, बहुत कम हो रही है।
हम्म।
रिसर्च डेवलपमेंट के लिए इस बजट में एक लाख करोड़ रुपए का प्रोविजन है। हम पिछले दस सालों में हमने देखा, हमने आर एन डी की बहुत प्रोजेक्ट लिए, हम पेटेंट करा रहे हैं, हम चाइना के बाद सबसे ज्यादा पेटेंट कराने वाले देश हो गए हैं। तो जब हम इन जगहों पर जाते हैं तो इसको कहते हैं ना कि नेक्स्ट लेवल क्या है, आखिर हम जब टेक्नोलॉजी में जो कटिंग एज टेक्नोलॉजी है, एआई है, इन सब में हम आगे जा रहे होंगे तो उसको करेंगे। और ये पीएलआई को ईएलआई में बदल देना एक मैन्युफैक्चरिंग के लिए था, ये सीधे सीधे रोजगार के लिए, मुझे लगता है ये दोनों लिंक हैं। फिर एमएसएमई उससे जुड़ती है।
हम्म।
और आपने एक बहुत अच्छा काम किया जिसकी चर्चा होनी चाहिए खूब जम के। भाई आपने कोई भी ऐसा काम नहीं किया जो बहुत लोक लुभावन हो। हमारे एक बड़े बिजनेस जानने वाले मित्र हैं, उन्होंने कहा कि ये तो पॉपुलिस्ट बजट है। देखने में लगता है वे पॉपुलिस्ट नायडू जी के लिए, पॉपुलिस्ट नीतीश कुमार के लिए, पॉपुलिस्ट एक ये जो रोजगार वाला है।
बिल्कुल।
लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो सरकारी खजाने की जो हालत होती है, यानी
हम्म।
फिस्कल
फिस्कल डेफिसिट पर
डेफिशिएंट।
डेफिसिट।
इसका कोई नुकसान नहीं, तो मैं उसको पॉपुलिस्ट नहीं मानता हूं।
और आपने वो इमीडिएट जो एकदम क्लिक करने वाली है, जो आप आमतौर पे चुनावी माहौल में देते हैं कि भाई किसान सम्मान निधि योजना बढ़ा दी जा बढ़ा दी जाएगी, उसको नहीं बढ़ाया आपने, कोई कर्ज माफी ये सब चीजें नहीं।
हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा काम किया, उसकी ज़रूरत नहीं है। आप मंडियों में क्लीनिंग ग्रेडिंग मशीन लगाइए, आप उसके लिए दीजिए, आप इनएम को और एडवांस कीजिए और स्ट्रेंथन कीजिए, आप उनको ज़्यादा तरह की उपज के लिए अच्छे बीज दे दीजिए, कुछ विशेष जहाँ आपको ज़रूरत लगती है उसको आप तैयार कीजिए, लेकिन ये वाला काम मत कीजिए।
हम्म। चलिए ये तो हमारी सोच हो जाएगी, लेकिन अब कल आने वाले दो दिन जब बजट भाषण पर, बजट पर सॉरी बजट पर जब पूरी की पूरी चर्चा होगी, विपक्ष को बोलने का मौका दिया जाएगा, तो अब राहुल क्या कहेंगे? अब अगर ये भाई इंस्पायर्ड कॉपी पेस्ट है, नकलची है, तो फिर बुराई कैसे करेंगे या ढूंढ लाएंगे कुछ ना कुछ?
देखिए देखिए राहुल अगर डिटेल में जाते हैं, बजट के पॉइंट्स में जाते हैं, तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कह पाएंगे। अगर वो फिर डाइग्रेस कर जाते हैं कि मैं नीट के इशू में चला गया, जो करते हैं, अगर आपने मणिपुर वाला उनका भाषण बोला हो तो शायद उनके 40 मिनट के भाषण में मणिपुर तो उन्होंने 4-5 मिनट बोला करो, कुछ और ही बोलते रहे पूरे भाषण में वो, तो ऐसा भी वो डाइग्रेस कर सकते हैं, जो उन्हें बोलना है वो बोलेंगे और बजट के कुछ तो देखिए निकाल ही लेंगे, जैसे हमने जो टैक्स की बात बोली वो निकाल लेंगे। लेकिन जो एक हर्ष जी ने बात की कि इतने सब के बाद भी जो फिस्कल प्रूडेंस है वो बिल्कुल ठीक है, चाहे आपका ट्रेड डेफिसिट हो वो एक परसेंट से कम पे है, चाहे आपका फिस्कल डेफिसिट हो वो पाँच परसेंट पे बना हुआ है, और चाहे आपका डेट टू जीडीपी रेशो वो अठारह उन्नीस पे बना हुआ है, जो आपको बड़े बड़े देशों का सौ सौ परसेंट पे है।
ठीक है, चलिए, पर नैरेटिव सेट करने के लिए तो बड़े बड़े डायलॉग्स चाहिए होते हैं कि आप वो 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 लिखे जा रहे होंगे, तो मतलब कि भाई ये तो कुर्सी बचा ली आपने,
वो बन रहे होंगे, वो लिखे जा रहे होंगे।
नहीं, और एक चीज़ और है ना, बजट में जब हम डिबेट में आएंगे, अभी तो क्या है कि वो पन्ना उन्होंने पढ़ दिया है, अभी जब उसकी डिटेल आएगी, जो उसके एनेक्सचर्स होते हैं, जब वो
बैकफुट वाला बजट है। हाँ हाँ। हम्म
जी जी
डिटेल में पढ़े जाएंगे तो उसमें बहुत सी चीजें प्लस माइनस आएंगी।
हम्म
बस एक चीज मैं कहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के मंत्री लोगों को थोड़ा बोलने में ऐसा ना बोल दें कि किसी चीज को जस्टिफाई करने में वो मिडिल क्लास को ही कहने लगते हैं कि ये तुम कर रहे हो, और इस तरह का भाव आने लगता है कि जैसे बहुत लोग कमा रहे हैं। अरे भाई कमाएंगे तभी तो जो इकोनॉमी का साइज है वो अट्ठारह लाख करोड़ से अड़तालीस लाख बीस हजार करोड़ हो गया, तभी आप गर्व के साथ कह पा रहे हैं ना कि हम दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो गए।
बिल्कुल
उनकी जेब में भी कुछ बचने दो भाई, कुछ स्कीम्स में आपने दिया नहीं, ठीक है, अब इसमें वो एक अच्छी स्कीम है उसका जिक्र मैं जरूर कर दूं, जो एनपीएस वात्सल्य है,
जी जी, वो थोड़ा
हम्म
बहुत अच्छी स्कीम है।
एक
बिल्कुल।
जैसे सुकन्या समृद्धि थी वैसी ये गेम चेंजर है और हर किसी को अपने
ठीक है,
बिल्कुल।
बच्चे के लिए करा ही देना चाहिए।
ठीक है,
एक तो उसको भी आदत हो जाएगी और फिर थोड़ा वो अलग से एक जिसको कहें कि जेब में पैसा रहेगा तो
चलिए
लेकिन मुझे लगता है प्रधानमंत्री थोड़ा सा डिजिटल इंडिया को भी लेके बड़ा फोकस रहते हैं।
ठीक रहेगा।
आप देखिए मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर पंद्रह परसेंट कस्टम ड्यूटी को रिलैक्सेशन देना, कट करना, वो भी कोई छोटा चीज़ नहीं है। पंद्रह percent is a huge thing. और उसी तरीके से गोल्ड पे भी और सिल्वर पे भी, दोनों पे, डायमंड पे भी साढ़े छः परसेंट कट कस्टम ड्यूटी उतारनी। सूरत तो एक हब रहा ही है, चलिए, और जिस तरीके से वहाँ पे व्यापार रहा है, बट डायमंड के ऊपर सूरत और गोल्ड।
जी, चलिए, क्या इतनी निटिग्रिटीज के अंदर वक्त की कमी है, सॉरी रोहन, मतलब क्या इतनी निटिग्रिटीज में वाकई में विपक्ष नेता जो पहले से तय करके बैठे होते हैं कि भाई ठीक है बजट आना है और हमें ये मुद्दों पे क्रिटिसाइज करना है, तो वहाँ कुछ निटिग्रिटीज पे जाएंगे या फिर एक ऐसे ही आरोप प्रत्यारोप ही देखने को मिलेंगे। दिलचस्प रहेगा कल का दिन भी, लेकिन आज के लिए Coffee Par Kurukshetra में इतना।